नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे हैं और आप सबों की प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से हो रही है। आज की इस वीडियो में 14 मार्च 2024 से संबंधित करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे, जिसमें बिहार राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय तीनों घटनाओं का संग्रह होगा, तमाम जानकारी हमेशा की तरह आपको यहाँ पर विस्तार पूर्वक दिया जाएगा। सेशन की शुरुआत करते हैं। पिछले वीडियो में हमने एक प्रश्न आपसे पूछा था, पहले वो देख लेते हैं। देखिए, बिहार सरकार की नवीनतम घोषणा के अनुसार राज्य के खिलाड़ियों को सालाना अधिकतम कितने रुपए तक की खेल छात्रवृत्ति दी जाएगी, इसकी घोषणा अभी हाल ही में हुई थी और जो विस्तृत जानकारी हमने दिया था आपको आई होप कि याद होगा। आई होप कि आपने कमेंट बॉक्स में जाकर वहां पर कमेंट किया होगा। इसका आंसर हमने आपको बताया था 20 लाख रुपए तक की छात्रवृत्ति दी जाएगी। तो विकल्प नंबर डी यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा। कोशिश कीजिए कि जो भी प्रश्न आप लोगों से पूछे जाते हैं आप लोग से कमेंट बॉक्स में लिखें और तमाम जानकारी आप वहां पर विस्तार पूर्वक अवश्य लिखें। रिसेंटली बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स का एक PDF लॉन्च हुआ है, वार्षिकांक संस्करण है। वन लाइनर में चीज़ों को हमने विस्तृत तौर पर इसमें सम्मिलित किया है। ये हमारे पूरे साल का मेहनत है 2023 का। अगर आप बिहार में आयोजित होने वाले किसी भी प्रतियोगी परीक्षा के प्रिपरेशन में लगे हैं तो इसे जरूर पढ़ लीजिएगा। निश्चित तौर पर यहाँ से ये बिहार स्पेशल जो करंट अफेयर्स है उसकी प्रिपरेशन आपकी बेहतर हो जाएगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, वहां से ले सकते हैं या फिर चाहे तो BPSC Maker ऐप से भी आप इसे प्राप्त कर सकते हैं। चलिए अब हम चलते हैं आज की इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। आज के इस क्लास को शुरू करने से पहले कुछ बातें मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा हूं, आप इसे ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले बात यहाँ पर यह है कि इस सीरीज में हमने कई बदलाव किए हैं आप लोगों के डिमांड पे, वो इस वीडियो से आपको पता चलेगा। ठीक है, वीडियो आप देखेंगे तो आपको अंदाजा लग जाएगा। दूसरी बात जो आप लोग बोल रहे थे कि सर वीडियो का जो लेंथ बड़ा हो रहा है इस पर ध्यान दीजिए, कैसे इसे कम किया जा सकता है। तो पहले मैं डिजिटल बोर्ड पर आपको पढ़ा रहा था, अब यहाँ पर इस तरह से चीज़ें आपको मिलेगी। मैं ये भरकस प्रयास कर रहा हूँ कि ये जो लेंथ है वो छोटा किया जा सके, लेकिन फिर भी आप ये ध्यान रखिएगा कितना भी मैं छोटा करूँ, क्योंकि हमारा एक ही उद्देश्य है कंटेंट आपको बेहतर देना, और पिछले 4 साल से मैं आपको दे रहा हूँ। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा कि हमारा जो वीडियो है वो 30 मिनट से कम का नहीं हो सकता उसका लेंथ। ठीक है, अगर आपके पास पर्याप्त 30 मिनट समय है, करंट अफेयर्स की बेहतर प्रिपरेशन आप करना चाहते हैं इस सीरीज के माध्यम से, तो डेली बेसिस पर 30 मिनट जो समय है वो हमारे लिए रखिएगा। और एक समय निर्धारित है 6 बजे, ये 6 बजे आपको प्रत्येक दिन जो वीडियो मिल रहा है इससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर होगी। तो पहला प्रश्न है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार में कार्बन उत्सर्जन में कमी की रणनीतियों पर मसौदा रिपोर्ट जारी की है और इस रिपोर्ट के अनुसार कब तक शुद्ध शून्य यानी कि नेट जीरो उत्सर्जन प्राप्त करने का लक्ष्य है। ये प्रश्न आपको बीपीएससी एग्जाम में पहले पूछा जा चुका है, BPSC TRE वाले एग्जाम में पूछा गया था। फिलहाल अभी जो ये चीजें खबरों में रही है, इसको लेकर अभी हाल ही में जो बातें चल रही है, तो ऐसे में जो लक्ष्य निर्धारित है वो भारत का जो नेट जीरो का लक्ष्य है 2070 का, उसी के ये अनुरूप ये निर्धारित किया गया है। तो विकल्प नंबर ए यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा। ध्यान दीजिएगा, विकल्प नंबर ए यानी कि 2070 तक का ये लक्ष्य है।
ये इसका करेक्ट आंसर होगा। आइए संबंधित तथ्यों को देखते हैं जहां से आपके एग्जाम में प्रश्न अराइज होंगे। देखिए, पहला पॉइंट है कि बिहार में मौजूदा या फिर बिहार के मौजूदा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार में कार्बन उत्सर्जन में कमी की रणनीतियों पर एक मसौदा रिपोर्ट जारी की है और यह 2070 तक जो शुद्ध शून्य उत्सर्जन का प्राप्त करने का भारत का जो लक्ष्य है ये भारत के लक्ष्य के ही अनुरूप है। यही बातें अभी हम आपको बतला रहे थे, तो ये चीजें डायरेक्टली ये संबंधित है, यहाँ से आपको ध्यान रखना है। मतलब बिहार सरकार का अभी जो नेट जीरो का लक्ष्य है वो 2070 के ही अनुरूप, या फिर यूं है जो भारत का जो 2070 का लक्ष्य है उसी के ये अनुरूप रखा गया है। अच्छा, इसके अतिरिक्त एक जानकारी यहाँ पर यह भी है कि एक रिपोर्ट के अनुसार राष्ट्रीय कार्बन उत्सर्जन में जो बिहार का वर्तमान योगदान है ये मामूली सा है। दरअसल आप ये भी ध्यान रखेंगे कि 2018 में भारत के ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का लगभग 3.3% है, जो कि राष्ट्रीय स्तर पर ये मतलब राष्ट्रीय स्तर से बहुत ही कम है। राष्ट्रीय स्तर पर ये 8.8% है। अच्छा, यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं ग्रीन हाउस गैस की, तो दरअसल ग्रीन हाउस गैस जो है ये एक प्रकार से आप कह सकते हैं ये ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है। इसका एक बेहतर अगर हम बात करें उदाहरण की तो आप समझ सकते हैं कार्बन डाइऑक्साइड आदि। तो ये चीजें यहाँ पर आप लोग ध्यान रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, कुछ और भी चीजें हैं उसे हम लोग देखते हैं। यहाँ पर कुछ चीजें हमने शामिल किया है। कार्बन उत्सर्जन की बात हो रही है तो ऐसे में ये पॉइंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। देखिए, नेट जीरो की हम बात कर रहे थे तो दोनों के संदर्भ में ये वाला पॉइंट है कि वर्ष 2021 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन यानी कि कॉप 26 के रूप में भी इसे जाना जाता है, इसका जो आयोजन था ये 31 अक्टूबर से 13 नवंबर 2021 तक ये ग्लासगो स्कॉटलैंड में किया गया था। और इसी सम्मेलन में आपको यहाँ पर मैं जानकारी ये इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि इसी सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत के नेट जीरो का लक्ष्य निर्धारित किया था, या फिर यूं कहें इसकी घोषणा किया था कि भारत नेट जीरो का जो लक्ष्य है वो 2070 तक पूरा करेगा। इसलिए यहाँ पर हम आपको ये जानकारी देते हैं। आप यहाँ पर चाहें तो ये लाइन को ऐड कर सकते हैं कि नरेंद्र मोदी ने यहीं पर इसकी घोषणा की थी। और इस सम्मेलन की बात करें कॉप 26 की, तो इसके अध्यक्ष ब्रिटेन के कैबिनेट मंत्री आलोक शर्मा थे। तो इतनी सारी जानकारी यहाँ से ध्यान रखिए। एक बार पुनः दोहरा दूं कि नेट जीरो को लेकर आपके बीपीएससी एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं और पूछे जाने की संभावना बनती है। चलिए दूसरा प्रश्न है कि 12 मार्च 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अस्थावा रेलवे स्टेशन का लोकार्पण किया है। बताएं कि यह बिहार के किस जिले में अवस्थित है। देखिए, अस्थावा रेलवे स्टेशन की बात करें तो ये बिहार के नालंदा जिले में अवस्थित है। अभी हाल ही में वर्चुअली इसका उद्घाटन किया गया नरेंद्र मोदी के द्वारा। इसी जानकारी को यहाँ पर ऐड किया गया कि 12 मार्च 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नालंदा जिले के बिहार शरीफ में अस्थावां रेलवे स्टेशन का लोकार्पण किया है। अतः इसका जो करेक्ट आंसर यह है विकल्प नंबर यहाँ पर बी। अच्छा, एक जानकारी ध्यान रखिए, हमारे तमाम जो करंट अफेयर्स के नोट्स आते हैं वो सभी इस वाले कोर्स से BPSC Maker ऐप के माध्यम से आप प्राप्त कर सकते हैं। जो कोर्स आपको यहाँ पर दिख रहा है 198 में आप ये तमाम मटेरियल प्राप्त कर पाएंगे। जिस तिथि से आप ज्वाइन करेंगे तब से अगले एक साल तक के लिए वैध रहेगा। इसके अतिरिक्त पिछला जितना भी मटेरियल आपका छूट चुका है वो यहाँ पर आपको निःशुल्क मिल जाएगा इसी कोर्स में। चलिए, यहाँ पर बात हो रही है रेलवे स्टेशन की, तो ऐसे में अगर हम बात करें पूर्व मध्य रेलवे के बारे में तो कुछ बेसिक सी जानकारी यहाँ से आप लोग ध्यान रखिएगा। दरअसल अगर हम बात करें भारत के रेलवे की या फिर भारतीय रेलवे की, तो भारतीय रेलवे में अगर हम देखें तो इसे 18 जोनों में विभक्त किया गया है। इन्हीं 18 जोन में से एक है पूर्व मध्य रेलवे यानी कि ईस्ट सेंट्रल रेलवे। देखिए, यहाँ पर हमने आगे लिखा कि पूर्व मध्य रेलवे भारत के 18 रेलवे जोनों में से एक है। इसकी स्थापना हुई थी 8 सितंबर 1996 को और इसका जो मुख्यालय है यह हाजीपुर बिहार में है। ये तो हाजीपुर एक प्रॉपर स्थान है, प्रॉपर शहर बोल सकते हैं एक तरह से, लेकिन अगर आपसे यहीं पर ये प्रश्न पूछा जाए कि पूर्व मध्य रेलवे का जो मुख्यालय है यह बिहार के किस जिले में है, तो कभी भी आप हाजीपुर नहीं बोलेंगे, क्योंकि बिहार में हाजीपुर कोई जिला नहीं है, बल्कि आप इसका आंसर करेंगे बिहार के वैशाली जिले में है। वैशाली जिला का जो हेडक्वार्टर है वो हाजीपुर में है। ये चीजें कई बार रिपीट हुई है हमारे द्वारा, तो ध्यान रखेंगे। अच्छा, पूर्व मध्य रेलवे के अंतर्गत 5 रेल मंडल शामिल है, इनमें सोनपुर, उसके बाद समस्तीपुर, दानापुर, मुगलसराय और धनबाद। अच्छा, यहाँ पर आपको दिख रहा है दानापुर, पहली किसान रेल भारत की जो ये दानापुर से देवलाली महाराष्ट्र के बीच चली थी। अब ये कब चली थी ये चीजें आप लोग याद रखिए, कई बार हमने आपको बताया, ठीक है। फिलहाल इसे स्किप करते हुए आगे चलते हैं तीसरा प्रश्न पे। अच्छा, ये जो बात हम लोग कर रहे थे किसान रेल के बारे में, ये भी प्रश्न आपकी बीपीएससी एग्जाम में पूछा गया है। ये दानापुर जो है रेलवे स्टेशन या फिर दानापुर जो जंक्शन है, यहाँ से देवलाली महाराष्ट्र के बीच चली थी, बीपीएससी एग्जाम में ये पूछा जा चुका है। चलिए तीसरा प्रश्न है, 11 मार्च 2024 को केंद्र सरकार ने नागरिकता संशोधन अधिनियम यानी कि सीएए लागू किया। बताएं कि केंद्र सरकार द्वारा कब इसे संसद में पारित किया गया था। चीजें यहां से किसी भी रूप में प्रश्न पूछे जा सकते हैं, प्रश्न के रूप में एक्चुअली पूछे जा सकते हैं, तो सम्मिलित तौर पर सारी जानकारी यहाँ पर हम आपको देंगे। तो फिलहाल यहाँ पर जो पूछा गया कि भारतीय संसद में कब इसे पारित किया गया था पहली बार, तो वर्ष 2019 में, विकल्प नंबर डी यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए, अब यहाँ पर आपको बता दूं कि भारत सरकार ने हाल ही में 11 मार्च 2024 को नागरिकता संशोधन अधिनियम अर्थात सीएए को लागू किया है। अच्छा, इसका उद्देश्य क्या है, बहुत लोग इसे समझ ही नहीं पाते आखिर यह है क्या, ठीक है। इसे अगर आप विस्तार से पढ़ेंगे देखेंगे तो ये आप आसानी से समझ पाएंगे। दरअसल इसका एक जो मूल उद्देश्य है, ये पड़ोसी देशों से सताए गए अल्पसंख्यक समुदाय को भारतीय नागरिकता का मार्ग प्रशस्त करना, या फिर जो अल्पसंख्यक समुदाय जो खास करके भारत के पड़ोसी देश हैं, इनमें तीन पड़ोसी देश हैं, एक है पाकिस्तान, एक है बांग्लादेश और एक है अफगानिस्तान। तो जो भी अल्पसंख्यक समुदाय यहाँ से धार्मिक उत्पीड़न के कारण भागकर भारत आए थे, उन्हें एक प्रकार से एक प्रोसीजर के माध्यम से भारतीय नागरिकता प्रदान करना, यही इसका एक मूल उद्देश्य है। इसी को लेकर ये अभी चीजें लागू की गई है। आइए यहाँ पर हम लोग विस्तार से देखते हैं, इसको हमने यहाँ पर पॉइंट वाइज शामिल किया है। देखिए, नागरिकता संशोधन विधेयक केंद्र सरकार द्वारा 2019 में संसद में पारित किया गया था और इसका उद्देश्य आपको ध्यान रखना 31 दिसंबर 2014 या इससे पहले बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अफगानिस्तान से धार्मिक उत्पीड़न के कारण भागकर भारत आए छह गैर मुस्लिम, जिनमें हिंदू, ईसाई और साथ साथ सिख, जैन, बौद्ध और पारसी से संबंधित शरणार्थियों को भारतीय नागरिकता प्रदान करना है। अब यहाँ पर एक शब्द हमने प्रयोग किया है गैर मुस्लिम, यानी कि नागरिकता संशोधन विधेयक में मुस्लिम वर्ग को शामिल नहीं किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर ये तीन देश हैं, बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। तो ये तीन देशों के जो अल्पसंख्यक समुदाय हैं वो चीज़ें यहाँ पर ध्यान रखेंगे। और एक जो कंडीशन है कि 31 दिसंबर 2014 या फिर इससे पहले अगर वो धार्मिक उत्पीड़न के कारण, इसमें एक कंडीशन है, उन्हें प्रूव करना पड़ेगा कि वो जो अपने देश को छोड़कर भारत आए हैं वो धार्मिक उत्पीड़न के ही कारण आए हैं। ठीक है, तो उसके बाद ही इस पे विचार होगा और ये जब प्रूफ हो जाएगा तो उन्हें भारतीय नागरिकता दी जाएगी। ये चीज़ें यहाँ से ध्यान रखना है। आइए कुछ कंडीशन है वो चीज़ें हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर हमने टाइटल दिया है कौन होंगे भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन के पात्र। देखिए पांच पॉइंट यहाँ पर हमने आसान शब्दों में आपके समक्ष रखा है। पहला पॉइंट है आवेदक बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के होने चाहिए और आवेदक हिंदू, ईसाई, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी धर्म से संबंधित हो। वे धार्मिक उत्पीड़न के कारण 31 दिसंबर 2014 या इससे पहले भारत आए हैं। उन्हें साबित करना होगा कि वे कम से कम पाँच वर्षों तक भारत में रहे हैं और साथ ही साथ उन्हें भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल जो भी भाषाएं हैं, बाईस भाषाएं, तो कोई भी उसे बोलने आना चाहिए। तो ये चीज़ें मतलब यहाँ पर इसमें कंडीशन है, उसके बाद ही भारतीय नागरिकता दी जाएगी। अच्छा, अभी जो हम बात कर रहे थे मुस्लिम समुदाय को इससे बाहर रखा गया है, जिसको लेकर कई प्रकार से आंदोलन भी हुए हैं। अब सवाल यहाँ पर ये उठती है कि मुस्लिम समुदाय के प्रति भारत सरकार क्या सोचती है और ऐसा क्यों किया गया कि मुस्लिम समुदाय को इससे मतलब बाहर रखा गया है। ठीक है, सवाल तो ये लाजमी है, आपके मन में उठ रहा होगा। तो इसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पर मुस्लिम शरणार्थी को लेकर। अच्छा, एक चीज अगर मन में आपके ये बन रहा है कि भारतीय मुसलमान इससे प्रभावित होंगे, तो बिल्कुल प्रभावित नहीं होंगे, इस चीज के लिए आप आश्वस्त रहें। यहाँ पर बात हो रही है शरणार्थियों की, किसी भी समुदाय के, हम सब सिर्फ यहाँ पर मुस्लिम शरणार्थी की बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि धार्मिक उत्पीड़न के कारण जो भी भारत आए हैं वो सभी शरणार्थी की हम बात यहाँ पर कर रहे हैं। ठीक है, तो इसी दिशा में अगर हम बात करें मुस्लिम शरणार्थी की, तो आपको ध्यान रखना कि नागरिकता संशोधन अधिनियम यानी कि सी ए ए में मुस्लिम शरणार्थियों को शामिल नहीं किया गया है। दरअसल सरकार इसके पीछे मानती है कि जब स्थिति उनके लिए सुरक्षित हो जाती है तो वो अपने देश यानी कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान यानी कि अपने घर वो लौट सकते हैं और उन्हें लौटना भी चाहिए। सरकार का स्टेटमेंट यही है इसके पीछे। तो ये चीज़ें आप लोग समझिएगा। अच्छा, अगर आपके मन में ये भी सवाल उठ रहा है कि जो भारतीय मुसलमान भारत में अभी रह रहे हैं काफ़ी समय से, क्या उनकी नागरिकता रद्द होगी? तो बिल्कुल रद्द नहीं होगी, वो मतलब किसी भी प्रकार से उन्हें कोई क्षति नहीं पहुंचेगी। यहाँ पर बात हो रही है केवल शरणार्थियों की। भारतीय मुसलमान भारतीय मुसलमानों को दरअसल ये जो कह सकते हैं नागरिकता संशोधन अधिनियम है सीएए, इसका स्वागत करना चाहिए। एक तरह से देखें तो भारतीय मुसलमानों का इससे कोई भी लेना देना नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर लास्ट में मैं आपको ये भी कहना चाहूँगा कि इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। जो चीज़ें हमने आपको बताया है वो चीज़ें मीडिया में चल रही है, वो चीज़ें ऑथेंटिक है, समझिएगा। जो हमें लगा कि आपको बताना चाहिए, एक नॉलेज पर्पज से हमने आपको यहाँ पर बतलाया है। अच्छा, मैंने कई बार ये भी नोटिस किया है कि जब इस तरह की चीज़ें मैं बतलाया हूँ तो कई लोग नेगेटिव कमेंट भी कर देते हैं, तो ये चीज़ें मैं रोक नहीं सकता हूँ। अब आप इसके बारे में क्या सोचते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। हमारा एक ही उद्देश्य था आपको जानकारी देना। आई होप कि वो चीज़ें हमने आपको अच्छी तरीके से बतला दिया है। चलिए, ये चीज़ें ध्यान रखिएगा, जो लोग पढ़ाई पे फोकस कर रहे हैं करते रहिए, बाकी इन सब बातों में नहीं आइएगा। चलिए अब यहाँ पर हम आगे चलते हैं। चौथा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने हाल ही में अपनी पुस्तक द कॉन्स्पिरेसी नामक एक पुस्तक का अनावरण किया? किसने अपनी पुस्तक द कॉन्स्पिरेसी का अनावरण किया है? दो बार यहाँ पर पुस्तक लिखा गया, एक ही बार होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर है ये है गोटबया राजपक्षे, जो कि श्रीलंका के पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं। तो देखिए विकल्प नंबर बी यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए इसको लेकर चीजें हम लोग देख लेते हैं। अच्छा, सबसे पहले आप यहाँ पर देख लीजिए, यही है गोटबया राजपक्षे। आपको बता दूं कि 7 मार्च 2024 को श्रीलंका के पूर्व राष्ट्रपति गोटबया राजपक्षे ने अपनी पुस्तक the conspiracy to oust me from the presidency का अनावरण किया। ये पुस्तक का जो है पूरा नाम है the conspiracy to oust me from the presidency, ये इस पुस्तक का नाम है। दरअसल अगर हम यहाँ पर इसके बारे में बात करें, इस पुस्तक के विषय वस्तु के बारे में बात करें, तो यहाँ पर देखिए, दरअसल श्रीलंका में वर्ष 2022 में हुए जन आंदोलन के बीच गोटबया राजपक्षे को राष्ट्रपति पद से हटा दिया गया था और यही सब प्रोसीजर, यही सब मतलब चीज़ों के बारे में एक प्रकार से इसमें लिखा गया इस पुस्तक में, जैसा कि इस पुस्तक के नाम से भी मालूम चल रहा है। अच्छा, गोटबया राजपक्षे की यहाँ पर बात हो रही है तो श्रीलंका के वे 8वें राष्ट्रपति थे। तो फिलहाल यहाँ पर आप इन सारी चीज़ों को ध्यान रखें। और हमने कई बार ये रिपीट किया है कि जो प्रमुख पुस्तक होते हैं, खास करके मोबाइल एप्लीकेशन, वेब पोर्टल होते हैं, ये चीज़ें एग्जाम पर्पज से इंपॉर्टेंट होते हैं। कई बार हमने आपको ये सूची भी बतलाया है। फिलहाल आज हम इसे स्किप करते हैं, आ चुके हैं पांचवें प्रश्न पे।
प्रश्न है कि हालिया आई एक रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश वैश्विक स्तर पर दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल फोन उत्पादक देश बना है? तो नवीनतम रिपोर्ट है और इस रिपोर्ट के आधार पर भारत है इसका करेक्ट आंसर, यानी कि अपना देश भारत अब विश्व स्तर पर ये दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल फोन उत्पादक बनकर उभरा है। तो विकल्प नंबर सी यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर है। आपको बता दूं कि नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार भारत एक दशक यानी कि 2014 से 2024 में वैश्विक स्तर पर चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल फोन उत्पादक देश बना है। यानी कि ओवरऑल ध्यान रखिए इसमें चाइना प्रथम स्थान पर है और अपना भारत इसमें दूसरे स्थान पर है। रिपोर्ट में कुछ और भी बातों का खुलासा हुआ है, जैसे कि यहाँ पर यह ध्यान रखिए कि रिपोर्ट के अनुसार यह क्षेत्र 2014 में 78% आयात पर निर्भर था, लेकिन अभी जो चीजें निकलकर सामने आई है तो इसमें आप ध्यान रखिए कि संतानवे प्रतिशत कुल मिला के ये आत्मनिर्भरता में ये बदल गया है। मतलब इस क्षेत्र में जो पहले की बातें अगर हम करें 2014 में तो ये 78% आयात पर निर्भर था, अब ये संतानवे प्रतिशत आत्मनिर्भरता पर ये बदल गया है। तो ये चीज ध्यान रखिए। साथ ही एक पॉइंट ये भी हमने यहाँ पर ऐड किया है कि भारत में बिकने वाले कुल मोबाइल फोन का केवल 3% अब आयात किया जाता है। ये बातें हमने ऐड नहीं किया, बल्कि जो रिपोर्ट में कही गई उसी आधार पर यहाँ पर हमने चीजें शामिल किया है। ठीक है, तो ये तो रही बात यहाँ से इससे संबंधित। अब कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट हम देख लेते हैं। देखिए, मोबाइल फोन की बात हुई है तो मोबाइल फोन नेटवर्क को लेकर एक रिपोर्ट हमने बतलाया था अक्टूबर 2023 में, कुछ समय पहले की ही बात है। ओखला की तरफ से ये रिपोर्ट आई थी, यहाँ पर वो चीजें हमने शामिल किया है। देखिए, मोबाइल इंटरनेट स्पीड की हम बात करें, यहाँ पर हम मोबाइल इंटरनेट स्पीड की बात कर रहे हैं, ठीक है, और ये रिपोर्ट आधारित है अक्टूबर 2023 पर, और इसमें सबसे पहले स्थान पर जो देश रहा वो एक सौ तिरपन दशमलव आठ छह एम बी पी एस यानी कि एम बी पर सेकेंड के साथ कुवैत इसमें पहले स्थान पर रहा। उसके बाद दूसरे स्थान पर नॉर्वे, तीसरे स्थान पर डेनमार्क और चौथे स्थान पर चाइना रहा। लेकिन अब हम बात करें भारत के संदर्भ में, अच्छा यहाँ पर देखिए मिस टाइपिंग हुआ है, भारत पांचवें स्थान पर नहीं है। दरअसल भारत को जो स्थान मिला ये रैंकिंग के आधार पर अक्टूबर 2023 में जारी जो हुआ था, ये सैंतालीसवें स्थान पर है अपना भारत पचास दशमलव दो एक एम बी पी एस स्पीड के साथ। अच्छा, ये अब ध्यान रखेंगे कि इसमें बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है इंटरनेट स्पीड में भारत में, ठीक है। तो ये चीज़ें फिलहाल यहाँ से ध्यान रखिए। चलिए आगे चलते हैं। अगला है छठा प्रश्न। ये प्रश्न है कि Stockholm International Peace Research Institute यानी कि सिपरी की हालिया रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश बना हुआ है। पिछली बार जब ये रिपोर्ट आया था सिपरी का, तो उस समय भी हमने जानकारी दिया था, और जानकारी के आधार पर या फिर जो नवीनतम रिपोर्ट अभी हाल ही में जारी हुई उसके आधार पर इसका जो करेक्ट आंसर है वो है अपना भारत। विकल्प नंबर डी यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा।
आपको बता दूं कि Stockholm International Peace Research Institute जो कि सीपरी का पूर्ण रूप है, तो सीपरी द्वारा जारी हालिया एक रिपोर्ट के अनुसार भारत दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश बना हुआ है। बीते पांच वर्षों में 2019 से 2023 तक सर्वाधिक हथियार भारत ने खरीदे हैं। पूरी दुनिया की अगर हम बात करें तो सर्वाधिक हथियार भारत ने खरीदा है और आंकड़ों के अनुसार बीते पांच सालों में भारत के हथियार खरीद पर चार दशमलव सात फीसदी यानी कि चार दशमलव सात प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है, तकरीबन पाँच परसेंट मान के चल सकते हैं। अच्छा, अगर आपके मन में ये सवाल उठ रहा है कि भारत जो हथियार खरीद रहा है, तो यहाँ से एक प्रश्न अराइज ये भी हो सकता है कि भारत को जो आपूर्ति करता है ये शीर्ष आपूर्तिकर्ता देश कौन सा है हथियार के संदर्भ में। तो इसमें देखिए ये पॉइंट हमने यहाँ पर लिखा है कि इस रिपोर्ट के अनुसार या फिर एक रिपोर्ट के अनुसार रूस जो है, रशिया जो है, भारत का सबसे बड़ा हथियार आपूर्तिकर्ता देश है। तो ये एक हिडन पॉइंट है जो कि आपको ध्यान रखना है। नवीनतम रिपोर्ट के आधार पर रूस जो है या फिर रशिया जो है ये भारत का सबसे बड़ा हथियार आपूर्तिकर्ता देश है। अच्छा, सीपरी के रिपोर्ट के अनुसार सैन्य खर्च पर जो राशि खर्च किए जाते हैं विभिन्न देशों के द्वारा, उसको लेकर भी एक रिपोर्ट जारी हुआ था। तो सैन्य खर्च करने वाले जो बड़े देश हैं, जो सबसे अधिक राशि खर्च करता है, पहले स्थान पर है अमेरिका, दूसरे स्थान पर चाइना, तीसरे स्थान पर जो है ये अपना भारत है, उसके बाद ब्रिटेन और रूस है। ये ध्यान रखिए, अपना भारत जो है ये तीसरे स्थान पर है। ये चीजें ऑलरेडी हमने आपको बतलाया है, आपको याद होगा, इसी सीरीज में ये तमाम जानकारी आपको दी गई है। चलिए सातवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किनके द्वारा हाल ही में सुभाष चंद्र बोस के जीवन पर आधारित डिजिटल प्रदर्शनी सुभाष अभिनंदन का उद्घाटन किया गया? तो ये उद्घाटन अभी हाल ही में अर्जुन राम मेघवाल के द्वारा किया गया। विकल्प नंबर ए यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा। दरअसल आप सभी को मालूम है भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार अपना एक सौ चौंतीसवां स्थापना दिवस मना रही है। 8 मार्च 2024 को एक सौ चौंतीसवां स्थापना दिवस मनाया गया है। अच्छा, 8 मार्च वही तिथि है जिस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस भी मनाया जाता है। तो अभी जो ये दिवस सेलिब्रेट किया जा रहा है एक सौ चौंतीसवां स्थापना दिवस, तो इस अवसर पर केंद्रीय कानून एवं न्याय, संसदीय कार्य और संस्कृति राज्य मंत्री अर्जुन मेघवाल ने 11 मार्च 2024 को सुभाष चंद्र बोस के जीवन पर आधारित एक डिजिटल प्रदर्शनी सुभाष अभिनंदन का शुभारंभ किया है। ध्यान रखेंगे, सुभाष अभिनंदन संबंधित है सुभाष चंद्र बोस से। ये एक प्रकार की डिजिटल प्रदर्शनी है जिसका उद्घाटन 11 मार्च 2024 को किया गया और यह प्रदर्शनी राष्ट्रीय अभिलेखागार में उपलब्ध जो दस्तावेज है इन्हीं पर यह आधारित है। तो फिलहाल ये तो रही बात इनसे संबंधित। यहाँ पर बात हुई है सुभाष चंद्र बोस की, तो इसको लेकर ध्यान रखें सुभाष चंद्र बोस के बारे में दो महत्वपूर्ण बिंदु आपके समक्ष हमने रखा है जो कि एग्जाम में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। देखिए, पहला पॉइंट महत्वपूर्ण तथ्यों के अंतर्गत ध्यान रखेंगे कि 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस या फिर कांग्रेस का जो इक्यावनवां वार्षिक अधिवेशन था ये हरिपुरा में हुआ था, जिसके अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस थे। और इसी वर्ष यानी कि 1938 में ही उन्हें टाइम मैगजीन के कवर पेज पर भी फीचर किया गया था, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं।
तो 1938 के इतिहास से संबंधित अगर हम बात करें सुभाष चंद्र बोस के बारे में तो ये चीजें सम्मिलित तौर पर आप लोग ध्यान रखेंगे। अच्छा, अब जो हम बात कर रहे थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में, या फिर जो भारत में दो प्रमुख राजनीतिक दल हैं, एक है भारतीय जनता पार्टी और एक है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इसके प्रथम अध्यक्ष और इसकी स्थापना को लेकर प्रश्न पूछे गए हैं। दरअसल भारतीय जनता पार्टी की जो स्थापना यानी कि बीजेपी की जो स्थापना ये 6 अप्रैल 1980 को हुई थी और इसके प्रथम जो अध्यक्ष थे ये अटल बिहारी वाजपेयी थे। और वहीं पे बात करें कांग्रेस की, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी 28 दिसंबर 1885 को, इसके प्रथम अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। तो ये चीजें यहाँ पर आप लोग ध्यान रखेंगे और दोनों राजनीतिक दलों का जो चिन्ह है वो आप यहाँ पर क्लियर देख सकते हैं। चलिए आठवां प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने परिवारों के उत्थान के लिए निंगल नलमा योजना शुरू की है? देखिए इसका करेक्ट आंसर है ये संबंधित है तमिलनाडु सरकार से। तमिलनाडु सरकार के द्वारा इसकी शुरुआत की गई है। आपको ध्यान रखना कि हाल ही में 6 मार्च 2024 को तमिलनाडु सरकार ने निंगल नलमा योजना नामक एक नई योजना शुरू की है। अच्छा, इसका जो अर्थ होता है क्या आप ठीक हैं, निंगल नलमा क्या आप ठीक हैं नामक एक नई योजना की शुरुआत की गई है। जैसा कि यहाँ पे प्रश्न में भी हमने डाल दिया, इसका जो उद्देश्य है ये राज्य के प्रत्येक परिवार का उत्थान करना एक इसका मूल उद्देश्य है। तो इसी को लेकर अभी हाल ही में इसकी शुरुआत की गई है। अच्छा, अगले प्रश्न पर जाने से पहले आज की इस वीडियो का टारगेट मैं आपको दे देता हूँ 700 लाइक का। आप लोग इस वीडियो में 700 लाइक करेंगे हर हाल में। हमें ये उम्मीद है कि आप लोग ये लाइक का आंकड़ा को पूरा करेंगे। अगर किसी भी रूप में अगर आपको लगे यहाँ से आपकी हेल्प हुई है, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए। और 70वीं बीपीएससी एग्जाम या फिर BPSC tre एग्जाम के टेस्ट सीरीज के लिए आप BPSC Maker ऐप पर जाइए। 70वीं वाला ये वाला कोर्स है, इस कोर्स को BPSC 70 एक प्रोमो कोड डाल के इसे अप्लाई करके आप इस कोर्स को प्राप्त कर सकते हैं। और जो तमाम मटेरियल यहाँ पर आप देख रहे हैं, जो लिस्ट है, ये तमाम चीज़ें इसी कोर्स में आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगा। तो जो लोग इच्छुक हैं टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कीजिएगा। 130 से अधिक टेस्ट पेपर यहाँ पर आपको मिलेंगे। निश्चित तौर पर घर बैठे आप अपनी तैयारी का बेहतर तरीके से आकलन कर पाएंगे। चलिए अगला प्रश्न अति महत्वपूर्ण है। ये प्रश्न है कि लॉस एंजलिस अमेरिका में आयोजित 96 ऑस्कर पुरस्कार में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया है। देखिए इस तरह की जानकारी खास करके इस फिल्म को लेकर हमने पहले भी कई दफा दिया है। तो उसी दिशा में अगर हम बात करें छियानवे ऑस्कर, ऑस्कर पुरस्कार की, तो इसमें देखिए कि ओपेनहाइमर जो हॉलीवुड फिल्म है इसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार दिया गया। विकल्प नंबर बी यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा। दरअसल 11 मार्च 2024 को लॉस एंजलिस के डॉल्बी थिएटर में छियानवे ऑस्कर अवार्ड का आयोजन किया गया। ये इसका छियानवा संस्करण था। और पुरस्कार विजेताओं की बात करें तो इसमें कंप्लीट जानकारी हमने ये ऑस्कर पुरस्कार के इस छियानवे संस्करण से संबंधित यहाँ पर डाल दिया है। बेस्ट एक्टर का जो पुरस्कार मिला है ये किलियन मर्फी को दिया गया ओपेनहाइमर के लिए।
बेस्ट एक्ट्रेस का खिताब एमा स्टोन को इसी फिल्म के लिए, बेस्ट डायरेक्टर का खिताब क्रिस्टोफर नोलन को इसी ओपेनहाइमर के लिए, और इसके अतिरिक्त बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का भी खिताब जो मिला रॉबर्ट डाउनी जूनियर को, ये भी ओपेनहाइमर के लिए ही मिला है। बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का जो खिताब मिला डावाइन जॉय रेडोल्फ को द होल्ड ओवर्स के लिए। इसके अतिरिक्त best film editing, best original score और बेस्ट सिनेमेटोग्राफी फिल्म का जो अवार्ड मिला ये ओपेनहाइमर को मिला। अच्छा, इसके अतिरिक्त ओरिजिनल सॉन्ग का जो अवार्ड मिला है यहाँ पर विली एलिस और फिनिस ओ कॉनेल का जो एक कह सकते हैं सॉन्ग है, खास करके ये बारबी जो हॉलीवुड मूवी है इसी फिल्म का ये सॉन्ग है, What was I made for के लिए ये दिया गया है ओरिजिनल सॉन्ग का खिताब। तो ये खास करके और भी कई प्रकार के पुरस्कार हैं, वो भी आप लोग चाहें तो देख सकते हैं, लेकिन जो प्रश्न बनेंगे इसी से बनेंगे। ये तमाम जो आप यहाँ पर देख रहे हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हालांकि जितने भी फिल्म पुरस्कार अभी हाल ही में आयोजित हुए हैं रिसेंटली, वो जानकारी हमने आपको दिया था। देखिए, ये तो फिल्म पुरस्कार की बात हुई है, यहाँ पर ऑस्कर अवार्ड की हम बात कर रहे थे, लेकिन उसके बाद हम बात करें ग्रैमी अवार्ड की। संगीत की दुनिया में दिया जाने वाला ये सबसे बड़ा पुरस्कार है। ये भी लॉस एंजलिस अमेरिका में ही आयोजित हुआ था 4 फरवरी 2024 को। इसमें एक पॉइंट भारत के संदर्भ में काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहले तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए और भारत के संदर्भ में जो इंपॉर्टेंट है वो आपको यहाँ पर मैं थोड़ा बड़ा करके दिखा देता हूँ। ये सूची थोड़ी बड़ी थी इसीलिए हमें छोटा-छोटा यहाँ पर ऐड करना पड़ा। देखिए, छियासठवें ग्रैमी अवार्ड में बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का जो खिताब मिला ये दिस मोमेंट को मिला। अच्छा, दिस मोमेंट जो एल्बम का नाम है ये शक्ति बैंड से संबंधित है। बॉलीवुड में एक बैंड है शक्ति बैंड, इसी से संबंधित है। तो इस शक्ति बैंड के दिस मोमेंट को बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का खिताब मिला यहाँ पर ये छियासठवें ग्रैमी अवार्ड में। अच्छा, शक्ति बैंड के जो प्रमुख कलाकार हैं उन्हें आप यहाँ पर देख सकते हैं। अच्छा, इसके अतिरिक्त और भी अवार्ड है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं अंठावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार 2024 जो मिला है ये गीतकार गुलजार को उर्दू के लिए और विद्वान जगतगुरु रामभद्राचार्य को संस्कृत के लिए। तो ये चीज़ ध्यान रखें। अच्छा, इसके अतिरिक्त अगर हम बात करें भारत रत्न की, तो ये चीज़ें हमने पहले आपको बताया, फिलहाल यहाँ पर हम इसे स्किप करते हैं। बात करेंगे यहाँ पर उनहत्तरवें फिल्म फेयर अवार्ड के बारे में। इसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो पुरस्कार मिला है ये रणबीर कपूर को उनकी फिल्म एनिमल के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार आलिया भट्ट को रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए। कंप्लीट सूची है, आप देख सकते हैं। इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला ट्वेल्थ फेल को, यहाँ पर ये तस्वीर में भी देख सकते हैं। तो ये जानकारी दिया हुआ है, आप लोग चाहें तो वीडियो को पॉज कीजिए, इसे आप लोग पढ़ लीजिए, यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना मुझे नजर आती है। इसी प्रकार की जानकारी हमने अभी हाल ही में दिया था ब्रिटिश फिल्म टेलीविजन इंडस्ट्री यानी कि बाफ्टा अवार्ड 2024 के बारे में। ये इसका सत्तर, सत्तरवां संस्करण था और यहाँ पर भी खास करके ओपेनहाइमर का बोलबाला रहा। और आप यहाँ पर इस सूची में भी देख सकते हैं कि ओपेनहाइमर को कई प्रकार के पुरस्कार मिले हैं। ये जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो पुरस्कार मिला है ये भी इसी फिल्म के लिए दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का जो पुरस्कार मिला ये भी ये कह सकते हैं ओपेनहाइमर के लिए ही दिया गया। तो ये चीज़ें भी ओपेनहाइमर से संबंधित है। आप लोग चाहें तो इस मूवी को जरूर देख लीजिएगा। ये इसका एक पोस्टर है, एक प्रकार का एक बैनर है, आप लोग इसे जरूर देख लीजिएगा। आई थिंक ये बहुत अच्छी मूवी होगी तभी जाके इसको इतना पुरस्कार मिल रहा है। हमने भी या फिर मैंने भी इसे नहीं देखा, मैं भी चाहूँगा कि इसे देखना।
चलिए अगला दसवां प्रश्न है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद तो हाल ही में किस बैंक ने चुनाव आयोग को चुनावी बॉन्ड की जानकारी सौंप दी है? किस बैंक ने चुनाव आयोग को चुनावी बॉन्ड की जानकारी सौंप दी है? देखिए सख्त आदेश जारी किया था खास करके सुप्रीम कोर्ट ने, तो अभी हाल ही में जो ये सौंपी है इसका करेक्ट आंसर होगा विकल्प नंबर सी यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। देखिए आपको ध्यान रखना, चुनावी बॉन्ड भारत में राजनीतिक दलों को फंडिंग का एक नया तरीका है या फिर कह सकते हैं तरीका है। इससे यह पता चलता है कि किस कंपनी ने या फिर किसने किस पार्टी को चुनावी बॉन्ड के लिए या फिर चुनावी बॉन्ड के जरिए चंदा दिया है। दरअसल इसमें बॉन्ड खरीद कर किसी भी सियासी दल को पैसा दिया जा सकता है, किसी मतलब यहाँ पर जो हमने बात किया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में, तो इस बैंक के माध्यम से, ठीक है। तो इसी को लेकर सख्त निर्देश दिया गया था कि जल्द से जल्द, खास करके एक डेडलाइन दिया गया था कि 12 मार्च से पहले ये जारी करें, तो ये अभी हाल ही में जारी कर दिया गया या फिर सौंप दिया गया है, ठीक है। तो इस बॉन्ड पर किसी प्रकार कोई ब्याज नहीं मिलता, ये भी ध्यान रखें। अच्छा, यहाँ पर आगे हम बात करें, चुनावी बॉन्ड पहली बार 2 फरवरी 2018 में जारी हुआ था और तब से लेकर अब तक 11 बार ये जारी किया जा चुका है विभिन्न चुनावों को लेकर। ये चीजें ध्यान रखिए, खास करके जो मीडिया में चल रही है उसी आधार पर यहाँ पर हमने इसमें शामिल किया है, ठीक है। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही थी, सुप्रीम कोर्ट के वर्तमान जो न्यायाधीश हैं ये डी वाई चंद्रचूड़ है, जो कि 50वें खास करके चीफ जस्टिस हैं। और साथ साथ अगर हम बात करें पटना उच्च न्यायालय की, तो 44वें चीफ जस्टिस हैं कृष्णन विनोद चंद्रन। चलिए अगला ग्यारहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन हाल ही में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं? तो करेक्ट आंसर होगा विकल्प नंबर सी यानी किशोर मकवाना अभी हाल ही में ये अनुसूचित जाति आयोग के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। हाल ही में 11 मार्च 2024 को किशोर मकवाना नई दिल्ली में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया है और इसके अतिरिक्त लवकुश कुमार को राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का सदस्य का पदभार सौंपा गया। तो ये दोनों जो नियुक्ति हुई है वो ध्यान रखिए। अब यहाँ पर अतिरिक्त जानकारी हमने करेंट अफेयर से ही संबंधित ऐड किया है 11 और 12 मार्च से संबंधित। दरअसल 11 मार्च 2024 को डीआरडीओ ने उड़ीसा में एमआईआरवी तकनीक से लैस बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि 5 का सफल परीक्षण किया। उसके बाद 12 मार्च 2024 को मॉरिशस या फिर मॉरिशस दिवस मनाया गया है। दरअसल मॉरिशस की हम आज़ादी की बात करें, स्वतंत्रता की बात करें, तो अंग्रेजों की गुलामी से 12 मार्च 1968 को मॉरिशस आज़ाद हुआ था और मॉरिशस में गणतंत्र लागू हुआ था या फिर मॉरिशस गणतंत्र बना था 12 मार्च उन्नीस सौ बिरानवे को। तो ये चीजें खास करके मॉरिशस से संबंधित है, ये आप लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे। चलिए बारहवां प्रश्न है आपके समक्ष, केंद्रीय केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह की घोषणा के अनुसार 80 करोड़ रुपए की लागत से उत्तर भारत का पहला सरकारी होम्योपैथिक कॉलेज जम्मू कश्मीर में कहाँ स्थापित किया जाएगा? जो घोषणा हुई घोषणा के आधार पर जम्मू कश्मीर के कठुआ क्षेत्र में ये स्थापित किया जाएगा। तो ध्यान रखेंगे इसका करेक्ट आंसर होगा विकल्प नंबर ए। अच्छा, एक जानकारी और भी यहाँ पर हम आपको दे दें इंपॉर्टेंट पॉइंट में, आप लोग इसे भी ऐड कर लीजिएगा। केंद्रीय मंत्री नारायण राणे ने महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग में एमएसएमई प्रौद्योगिकी केंद्र की आधारशिला रखी है। एक्स्ट्रा पॉइंट में इसे आप लोग नोट कर लीजिएगा। अच्छा, जो लोग नोट नहीं कर सकते हैं, BPSC Maker ऐप पर ये वाले कोर्स को आप देख रहे हैं, जो ऑरेंज कलर का जो बैनर आपको दिख रहा है एप्लीकेशन में, इसी कोर्स को परचेज करेंगे। सी ए 2024 एक प्रोमो कोड है, आप लोग ये प्रोमो कोड अप्लाई कीजिएगा इस कोर्स में। महज एक सौ अंठानवे रुपये में बारह महीने की अवधि के लिए आप इसे प्राप्त कर सकेंगे। डेली बेसिस पर आपको नोट्स मिलेगा, मंथली नोट्स मिलेगा, ईयरली नोट्स मिलेगा, यानी कि करंट अफेयर्स की पूरी तैयारी की जो जिम्मेदारी है इस सीरीज के माध्यम से वो हमारी होगी। आपको कहीं से भी कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। इसको लेकर के चीज़ें जो हम आपको देंगे वो आपके लिए पर्याप्त रहेगा। अभी जाइए एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, एक सौ अंठानवे रुपया पे करके आप इसे ज्वाइन कीजिए। हजारों छात्र इसे ज्वाइन कर चुके हैं, तो आप भी इसे ज्वाइन करके अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। अब यहाँ पर हम आ चुके हैं आज के इस वीडियो के प्रश्न पे। ये प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने युवा उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान यानी कि एम युवा शुरू किया। तो इसको लेकर जानकारी आपको पिछले वीडियो में विस्तृत तौर पर दिया गया है। आप लोग कमेंट बॉक्स में जाएंगे, हमें बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। और जाते जाते आप लोगों को जो हमने टारगेट दिया था 700 लाइक का, हमें हर हाल में आज की इस वीडियो में 700 लाइक चाहिए। आप लोग 700 लाइक का आंकड़ा को पूरा करेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो आपको कैसा लगा कृपया ये भी हमें जरूर बताइएगा, और खास करके जो स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स हैं वहां पर इसे जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।